स्वागत है आपका चामनगर के लाखोटा लेक पे इसे रन्मन लेक से भी जाना जाता है यहें एंट्रेंस जहां से लेनी है हमें टिकेट ओनलाइन भी आप यहां पैमेंट कर सकते हैं एंट्रेंस टिकेट प्राइस टैन रुपीज है गेट नमबर वन से एंटर होते ही राइट साइड हम आगे बढ़ें जहां ड्रिंकिंग वोटर और वाश्रूम मिलेगा आपको तो यह है लाखोटा लेक के बीच बढ़ने म्यूजियम के नजारे दूर से अंदर भी हम लोग जाएंगे थोड़ा आगे चलते है वैसा भी दूपी बहुत है यह हमें दिखा इससे भूजिया कोठा कहते है यहां से सुरंग निकलती है जो सीधा जाती है भूज सीटी इसका भी रिनोविशन हो रहा है अभी हम आ गए लाखोटा पैलेस मूजियम के एंटरेंस पे यहां थोड़ी इंपोर्मेशन दे रखी है बैड लख यह वेनस डे को क्लोज रहता है और आज है वेनस डे तो हम नहीं जा सकते हैं यहां पर टिकेट प्राइज लिखा है इंडियन के लिए एंट्री 25 रूपीस और फॉरें परसन के लिए 150 रूपीस अगर यह ओपन होता तो मैं आपको अंदर से मेक के बिल्कुल बीच से दिखाती वैसा मैंने यह रिनोवेशन से पहले देख रखा है यहां अंदर पुराने राजा साई तोप गोले और एक वेल मचली होती है उसका स्कैलेटन भी रखा है अगर आप कभी आते हो अंदर जाके जरूर देखना अभी हम बाहर से ही नजारे को एंजोई करते है फिर चलते हैं आगे यहां बोड पे इंफोर्मेशन डे रखी है आगे पार्क भी है थोड़ा आगे चलके हमें दिखा यह बाला हनुमान मंदिर यहां पे 61 यह से रामधुन कंटिन्यूस चली आ रही है यहां पंची को दाना डालने के लिए यह बनाया है यहां यह जोगिन ट्रेक बना है जहां लोग जोगिन के लिए आते है यहां रनिंग गाइड भी दे रखी है यहां थूकना मना है फिर भी डस्बिन देखो आप यहां पे लिखा है क्या नहीं करना है यह लेख पूरा सिटी सेंटर में है और अंदर आने के लिए नाइन एंट्री गेट है 18th सेंचूरी में यह लेख जाम रनमल के द्वारा बिल्ट किया गया था महाराजा रंजित सिंग का स्टेचू है जो सामने गोड़े पे है यहां यह आजाद वाकसे गार्डन है देखते हैं अंदर जाके सीडी चड़के अंदर कोई भी नहीं है अभी देखते अंदर जाके सीडी चड़के देखा अंदर कोई भी नहीं है अभी छोटा सा क्यूट गार्डन है और यहां बैठने के लिए ऐसी कुटिया बना रखी है अच्छी है अभी हम थोड़ा सामने आ गए पैलेस के और यह है नजारे इसके बिल्कुल सामने भी यह जाम साब का स्टेच्यू बना रखा है जिसकी भी रिनोवेशन चल रही है थोड़ा आगे यह जगतंबा गार्डन दिखा तो अंदर चलते हैं छोटे बच्चों के लिए है यह गार्डन आठ साल से छोटे बच्चे यहां की राइड्स को एंजोई कर सकते हैं यहां यह ब्रीज जैसा है जो गार्डन के दूसरे पार्ट में जा रहा है यह सामने पी छोटे बच्चों के साथ पैरेंस दिख रहे हैं तो यह है इस गार्डन के नजारे यहां बैठने को भी है हम भी थोड़ी तर यहां बैठे यह हमने आरे से ज्यादा राउंड कंप्लेट कर लिया सामने जो बिल्डिंग है यहां से भी हम लाखोटा पैलेस की टिकेट लेके एंट्री ले सकते हैं यह लेफ साइड पे है टिकेट काउंटर अब सेंसेट होने को है और लेफ साइड पे यह जिम इपिक्मेंट की दिख रहा है चलके अंदर देखते हैं यह जिम के सामने वाली साइड पे फूट स्टोल भी है अगर भूख लगे इतना चलके तो आप यहां पे खा सकते हैं तो यह जिम एरिया और लोग यहां एक्सरसाइज कर रहा है अब हम चलते हैं आगे यह और एंट्री एक्जिट केट है अभी साम होने को है तो फांटेन भी स्टार्ट हो गए है यहां लेजर शोग भी होता है अभी शायद पता नहीं चलू है या नहीं यह है लाइटिंग फांटेन यहां अमर जवान की याद में आर्मी नहीं यह रखा है यह लेक्ट का रिनोवेशन और ओपनिंग दो जाल सोला में हुआ था दो पहर को यहां कोई नहीं था और अभी इतने सारे वैकल आ रख रहे हैं अभी हम चर्णा मसाला लेक्ट के चलते हैं और फिल मिलते हैं किसी और नहीं जगा पर ह् आप आर और नहीं गोर्णा कोई दो वहाँ झाल सी और रहे हैं ।